नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी विद Smartness में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तृतीय श्रेणी शिक्षक के तबादले को लेकर के। इसके बारे में क्या अपडेट है आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नया हैं तो प्लीज़ एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं क्या अपडेट आज के बारे में बताई गई है। ये आपकी दैनिक भास्कर की अपडेट है। इसमें आपको बताया गया कि पचासी हज़ार शिक्षकों को गाइडलाइन का इंतजार है। तृतीय श्रेणी शिक्षकों के तबादले पर नहीं हुआ निर्णय, तबादला नीति भी ठंडे बस्ते में है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जो ट्विटर में कैंपेन चल रहा है, जो सत्रह जुलाई को दोस्तों जो धरना प्रदर्शन की बात की जा रही है, उसके बाद दोस्तों कोई निर्णय नहीं हुआ। इसलिए दोस्तों जो आपका सत्रह जुलाई को जो आपका है वो प्रदर्शन की बात की जा रही है। ठीक है, इसके बारे में आगे क्या बताया गया है कि साढ़े चार साल से राज्य सरकार द्वारा हुई कई बार घोषणा, लेकिन अभी तक दोस्तों कोई भी जो है तबादला की जो प्रक्रिया है वह पूरी नहीं कराई गई है। ठीक है, आगे इसमें यदि हम बात करें तो दोस्तों शिक्षा विभाग में राज्य सरकार की ओर से सभी संवर्गों के बम्पर तबादले किए, मगर तृतीय श्रेणी शिक्षकों के तबादलों को लेकर लिया निर्णय नहीं नहीं लिया गया है। साढ़े चार साल में तृतीय श्रेणी शिक्षकों के तबादलों की कई बार घोषणा हो चुकी है, मगर सरकार की ओर से पॉलिसी के नाम पर तो कभी आचार संहिता के नाम पर तबादलों से डिस्टेंस दोस्तों बना लिया गया है। पहले शिक्षकों को उम्मीद थी कि उनके तबादले ग्रीष्मकालीन अवकाश में हो जाएंगे, मगर सरकार कोई फैसला नहीं ले सकी। शिक्षा विभाग ने अगस्त दो हज़ार इक्कीस में राज्य के तृतीय श्रेणी शिक्षकों के तबादले के लिए शाला दर्पण पर ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे। इस दौरान राज्य के लिए लगभग पचासी हज़ार शिक्षकों ने तबादले के लिए ऑनलाइन आवेदन किए, जबकि बाईस माह का समय गुजर गया है और अभी भी दोस्तों तृतीय श्रेणी शिक्षकों का तबादलों का इंतजार है। इस बीच राज्य सरकार ने शिक्षा विभाग में तृतीय श्रेणी शिक्षकों को छोड़कर सभी संवर्गों के बम्पर तबादले किए हैं। तो दोस्तों ये आपकी जो अपडेट है वो आपका तीन जुलाई का है, जो कि दोस्तों इसके बाद ही दोस्तों जो आपका निर्णय लिया गया है कि सत्रह जुलाई को दोस्तों इसके लिए जो आपको जयपुर जाना है। तो आप लोग दोस्तों तैयार रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।